राजदानी ब्यूट, सच कहने का साहस और सलीका, हमने आपकी आवास, राजदानी ब्यूट इसमें उन्होंने बताया कि संदोजाग सोला से अभी तक नीशुलक फीज पूर्ती का पैसा भी नहीं आने से, इसकूल संचलक आर्थिक तंगी के दोड़ से गुजर रहे, ऐसे में उन्होंने जिला प्रशासन से मांग की है कि संस्थाओं के खातों में पैसा जल्द डलवाय आज नीशी स्कूल संग के बेनर तरह हमने दस सुत्री मांगों को लेकर माननी डिप्टी कलेक्टर मांगों को आज गया 500 पाए, इसमें सर परतमाई मांग जे है कि आर्टी का जो पैसा है 2016 से लेके अभी तक करोखा हुगा है, जो कड़ोर वार्वर रुपे है लगबग स्क काल्प किया जाए, दूसरा जो आर्थिक पैकेज की बात आती है, तो हमाए जो प्राइविट स्कूलों के में जो सिक्चक हैं, उनको आर्थिक पैकेज कुछ मानी प्रदानमंती ये मुक्वंती मौते दिया जाए, तीसरी हमने मांग जाए कि टीसी को देने के लिए परसास खुद दे, आधी अनेक मांगों को लेकर हमने मानिये कलेक्टर मांदो को ग्यापन से, परांती आवहं पर जिलाद देक्ष के रुपने में महताव सी मर्वरिया, और समस्त स्कूल संचाला के में पदादी कारी आज, वास सुत्री ग्यापन देने के लिए यहां प्रस्तुत होना चाहिए, उसको भी छूट देना चाहिए, इसका हम रोद करते हैं कि ऐसा कारिया नहीं हो, जिससे कि यह COVID-19 का ध्यान रखते हुए, उसको परिपालन में हम कहते हैं कि जब आसास की बंद है, तो आसास की ब्यालनी भी तरह के नहीं होने चल, उससे COVID-19 फेर रहा है, विदीशा से कमल रेकवार की रिपोर्ट